दोस्तों, हमारे देश में आए दिन ऐसी कई सारी घटनाएं घटित होती रहती हैं, जिन घटनाओं में या तो किसी की हत्या कर दी जाती है या फिर किसी के साथ रेप और बलात्कार जैसी घटना को अंजाम दिया जाता है। कभी कभार अपराधी इन घटनाओं को इतनी शातिर तरीके से अंजाम देता है कि पुलिस को इसकी सच्चाई के तक पहुंचते पहुंचते काफ़ी हैरानी भी होती है, काफ़ी परेशानी भी होती है और काफ़ी मशक्क़त भी करनी पड़ती है। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, इस सच्ची घटना में भी कुछ ऐसा ही होता है। एक अपराधी जिसने घटना को इस प्रकार से अंजाम दिया कि पुलिस उसकी सच्चाई तक पहुँचते पहुँचते काफ़ी परेशान हो जाती है, पुलिस के भी पसीने छूट जाते हैं। अपराधी पुलिस की आंखों के सामने था, आसपास ही घूम रहा था, लेकिन फिर भी पुलिस उसे पहचान नहीं पा रही थी। लेकिन बड़ी मशक्क़त और मेहनत के बाद पुलिस जब इस मामले की सच्चाई तक पहुंचती है तो पुलिस भी हैरान और परेशान हो जाती है। इस मामले की जब सच्चाई निकल कर आती है तो हर कोई व्यक्ति हैरान और परेशान हो जाता है, हर किसी के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। यकीनन दोस्तों, जब इस घटना के पीछे की पूरी सच्चाई आप जानेंगे तो आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे, आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि कोई व्यक्ति एक महिला के साथ इतनी दरिंदगी भरी हरकतें कैसे कर सकता है। इस घटना के पीछे की पूरी सच्चाई जानने के लिए आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। नमस्कार, मेरा नाम है संजय। आज जो मैं आपको सच्ची घटना सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश का एक ज़िला लगता है शहडोल, और शहडोल का ही एक थाना सेक्टर लगता है बेभारी थाना सेक्टर। बात कर रहा हूँ 26 मार्च 2018 के आसपास की। सुबह के करीब 6 से 7 बजे के आसपास का समय होगा। एक व्यक्ति नज़दीकी पुलिस स्टेशन पर कॉल करता है और कॉल करने के बाद वो कहता है कि साहब, मैं खामदंड जो गांव है इस गांव से बोल रहा हूं। इस गांव का एक बगीचा है और उस बगीचे के अंदर एक महिला की डेड बॉडी पड़ी हुई है। तुरंत ही पुलिस मौके पर पहुंचती है और जैसे ही पुलिस मौके पर पहुंचती है, उस डेड बॉडी को जब वो देखती है तो पुलिस भी हैरान और परेशान हो जाती है। दरअसल उस बॉडी के तन पर एक भी कपड़ा मौजूद नहीं था, साथ ही उस बॉडी पर जगह जगह चोट के निशान थे और उस महिला की गला रेत कर हत्या की गई थी। इसके अलावा यही नहीं बल्कि उस महिला के जितने भी प्राइवेट पार्ट थे उन सभी प्राइवेट पार्ट को बुरी तरीके से जला दिया गया था। पुलिस उसे देखने के बाद हैरान और परेशान होती हैं और लोगों से जब पूछताछ करती हैं तो पता चलता है कि ये लड़की या महिला इसी गांव की बहू है। इसका नाम नीतू राठौड़ है, इसकी उम्र चौबीस साल के आसपास है और इसके पति का नाम है रामजी राठौड़ और जिसकी उम्र छब्बीस साल के आसपास है और इसका जो ससुर है उसका नाम बाबूलाल होता है। वो दोनों भी वहीं पर मौजूद थे, यानी रामजी राठौड़ और बाबूलाल भी वहीं पर मौजूद थे। पुलिस जब उनसे पूछताछ करती है तो बाबूलाल कहता है कि साहब, मार्च का महीना है, मेरी फसल पक चुकी है, मैं घर पर कर, कम रहता हूँ और मेरे खेत पर जो टपरी बनी हुई है उस टपरी पर मैं ज़्यादा रहता हूँ। मेरी बहू के साथ पीछे से किसने इस घटना को अंजाम दिया मुझे नहीं पता। आप जल्द से जल्द अपराधियों को पकड़िए और उन्हें सज़ा दिलाइए। इसके बाद पुलिस उन दोनों के कहने पर, यानी पति और ससुर के कहने पर, उनकी तहरीर पर धारा 302 के तहत अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज करती हैं, एफआईआर दर्ज करती हैं और इस केस की छानबीन करती हैं। उस समय उस डेड बॉडी को वहां से उठाकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है। दो दिन बाद उस बॉडी का पोस्टमार्टम करने के बाद पता चलता है कि उस महिला के साथ रेप तो नहीं किया गया है, बल्कि उसकी गला रेत कर हत्या की गई है और पूरे शरीर पर कई सारे चोट के निशान उसे पहुंचाए गए हैं।
इसके बाद डेड बॉडी उसके ससुराल वालों को सौंप दी जाती है और उस महिला का अंतिम संस्कार कर दिया जाता है, यानी नीतू राठौड़ का अंतिम संस्कार कर दिया जाता है। अब पुलिस एक से दो दिन निकल जाते हैं, लेकिन पुलिस के हाथ खाली के खाली थे। उन्हें कोई ऐसा सबूत नहीं मिल रहा था जिसके चलते वो अपराधी तक पहुँच सकें। अब धीरे धीरे करके समय निकलता है। एक दिन पुलिस उसके पति से जाकर जब बातचीत करती है तो पुलिस को पता चलता है कि उसका जो पति है वो मंदबुद्धि। साथ ही जब उसके ससुर से बातचीत की जाती है तो उसका ससुर फिर वही बात कहता है कि साहब मैं घर पर कम रहता हूँ, खेत पर ज़्यादा रहता हूँ, मुझे नहीं पता कि मेरी बहू को किसने मारा है। आप जल्दी करिए, अपराधियों को पकड़िए, किसने मेरी बहू के साथ इस प्रकार की घटना को अंजाम दिया है, उन्हें जल्द से जल्द आप पकड़ कर जेल में डालिए। इसके बाद पुलिस हैरान और परेशान हो जाती है क्योंकि पुलिस के हाथ खाली के खाली थे। पुलिस के पास ऐसा कोई ठोस सबूत नहीं था जिसके चलते वो अपराधी तक पहुँच सके। इसके बाद एक महिला कांस्टेबल को उस गांव में भेजा जाता है लोगों से बातचीत करने के लिए। जब महिला कांस्टेबल गांव में जाती हैं, सादा वर्दी पहनकर, सादी ड्रेस पहनकर, जब लोगों से और महिलाओं से जब वो बातचीत करती हैं तो उसमें पता चलता है कि जो नीतू राठौड़ हैं, इसने साल 2016 में अपने पति और ससुर पर दहेज उत्पीड़न का केस लगाया था। और इसके अलावा यही नहीं बल्कि जिस दिन ये हत्या की गई थी, जिस दिन उसका मर्डर हुआ था, उसके एक दिन पहले यानी 25 मार्च को जब ये मजदूरी कर कर लौट रही थी तो अपनी सहेली को उस दिन इसने कहा था कि मैं कल नहीं आऊँगी, कल मैं अपने मायके जाऊँगी, 4 से 5 दिन वहाँ रहकर आऊँगी। अब इसके बाद पुलिस उसके ससुर बाबूलाल को थाने बुलाती है और थाने बुलाने के बाद जब उससे पूछताछ की जाती है तो फिर बाबूलाल वही बातें कहता है जो उसने पहले कही थी। लेकिन फिर भी पुलिस उसके ससुर के साथ नरमाई से पेश आ रही थी, किसी प्रकार का कोई हथकंडा नहीं अपना रही थी। लेकिन तभी एक पुलिस कांस्टेबल उसके ससुर से बात करते हुए धर्म ग्रंथों का हवाला देते हुए कह रहा था कि हम जो भी कर्म करते हैं, चाहे अच्छे हो चाहे बुरे हो, हमें इसी जन्म में भुगत कर जाने पड़ते हैं। अगर आप अच्छे कर्म करेंगे तो हो सकता है आने वाले समय में आपके साथ अच्छा हो, अगर आप बुरे कर्म करते हैं तो आपके साथ आने वाले समय में निश्चित ही कुछ न कुछ बुरा जरूर होगा। जब पुलिस वाला उसके पास बैठकर इस तरह की बातें जब कर रहा था तो अचानक से बाबूलाल भावुक हो जाता है और वो उस पुलिस वाले को एक ऐसी कहानी, एक ऐसी स्टोरी सुनाता है जिससे ये केस एक अलग ही रुख ले लेता है। वो बताता है कि जब रामजी राठौड़ की उम्र 4 साल के आसपास थी, उस समय उसकी पत्नी की मौत हो जाती है, यानी रामजी राठौड़ की माँ की मौत हो जाती है। बाबूलाल दूसरी शादी नहीं करता है, वो अपने 4 साल के बेटे की अच्छे से परवरिश करता है, उसकी अच्छे से देखभाल करता है। धीरे धीरे करके उसके बेटे की उम्र बढ़ने लगती है और जब उसका बेटा जवान हो जाता है तो बाबूलाल को पता चलता है कि उसका जो बेटा है उसकी उम्र बढ़ रही है, उसका शरीर बढ़ रहा है, लेकिन उसका जो दिमाग है वो वहीं का वहीं है। यानी जैसी उसकी उम्र है उसके अनुसार उसका दिमाग नहीं है, उसका फ़िलहाल जो दिमाग है वो बच्चों वाला दिमाग है, यानी वो मंदबुद्धि है। अब वो अपने बेटे के लिए लड़की तलाशने लगता है, यानी उसकी शादी के लिए लड़की तलाशने लगता है। लेकिन लोगों को लगभग लगभग पता चल चुका था कि जो बाबूलाल है, जिसका बेटा रामजी राठौड़ है, वो मंदबुद्धि है, इसलिए उसके बेटे का कहीं पर भी रिश्ता नहीं होता है। हैरान और परेशान हो जाता है और बाद में वो रिश्ते के लिए आना जाना ही बंद कर देता है। इसके बाद एक दिन घर बैठे ही उसके बेटे के लिए रिश्ता आता है नीतू राठौड़ का। नीतू राठौड़ का जब रिश्ता आता है उसे पता चलता है कि ये उसके बेटे के लिए आए। शायद हो सकता है नीतू राठौड़ के जो माता पिता थे उनको पता नहीं था कि उसका जो बेटा है वो मंदबुद्धि है।
आनन फानन में जल्द से जल्द उसका जो पिता यानी बाबूलाल जो होता है वो इस रिश्ते के लिए हाँ बोल देता है और जल्द से जल्द अपने बेटे की शादी नीतू राठौड़ के साथ कर देता है। अब जैसे ही पहला ही दिन आता है, सुहागरात वाला दिन जब आता है तो नीतू अपने पति का इंतजार कर रही थी, लेकिन वो वहाँ पर नहीं जाता है। पूरी रात गुजर जाती है। जैसे ही सुबह नीतू अपने पति से बातचीत करती हैं तो उसे पता चलता है कि उसका जो पति है वो मंदबुद्धि, उसका शरीर चाहे दिखने में बड़ा है, उसकी उम्र ज़्यादा है, लेकिन बच्चों वाला उसके अंदर दिमाग है। इसके बाद वो अपने पति की डॉक्टर के पास जांच वगैरह भी कराती हैं, लेकिन चार से पाँच दिन के अंदर उसे पता चलता है कि उसका जो पति है वो न केवल मंदबुद्धि है बल्कि शारीरिक कमज़ोर भी है, यानी वो एक महिला को वो सुख नहीं दे सकता जो शादी के बाद उसे सुख चाहिए। इसके बाद वो अपने पति का इलाज भी खूब कराती हैं, लेकिन डॉक्टरों के इलाज से उसे किसी भी प्रकार की कोई रिलीफ नहीं मिल रही थी, किसी भी प्रकार का कोई सुधार नहीं हो रहा था। अब जो उसका पति होता है जिसका नाम रामजी राठौड़ होता है, वो दिमागी स्तर पर कमज़ोर होता है, उसका बच्चों जैसा दिमाग था और इसी के चलते कभी-कभार वो अपनी पत्नी से झगड़ भी जाया करता था और झगड़ा इस कदर तक बढ़ जाता था कि कभी-कभार वो नीतू के साथ मारपीट भी किया करता था। एक दिन ज़्यादा ही मारपीट हो जाती है और नीतू अपने मायके चली जाती हैं और वो बात होती है साल 2016 के आसपास की। साल 2016 में इसी मामले के चलते वो अपने पति और ससुर पर दहेज उत्पीड़न का केस कर देती हैं। जब उसके ससुर यानी बाबूलाल को इस मामले में पता चलता है तो बाबूलाल उसके मायके पहुंचता है, अपनी बहू से बातचीत करता है, उसके घर वालों से बातचीत करता है और जैसे तैसे बहला फुसला कर वो उसे वापस ससुराल लेकर यानी उसके घर लेकर आ जाता है। अब बाबूलाल उसकी बहू का ख्याल रखने लगता है। जो कोई भी काम हो उस काम के लिए बाबूलाल ही हमेशा आगे रहता है। उसे चाहे मार्केट जाना हो या फिर कहीं और जाना हो तो हमेशा बाबूलाल ही उसे मार्केट लेकर जाया करता था। एक दिन बाबूलाल जब अपनी बहू के पास किसी काम से जाता है तो उसे वो उस स्थिति में देख लेता है जिस स्थिति में शायद उसे नहीं देखना चाहिए था। वो उसकी जवानी को देखने के बाद उस पर पागल सा हो जाता है। वो सोचने लगता है कि एक ना एक दिन मैं अपनी बहू को अपने दिल की बात ज़रूर कहूँगा, लेकिन वो डर रहा था कि कहीं ना कहीं बात बिगड़ न जाए और ये बात अगर लोगों तक पहुंच गई तो काफ़ी मामला बिगड़ जाएगा। अब धीरे धीरे करके समय निकलता है। बाबूलाल अपनी बहू का ख्याल इस तरीके से रखता था कि मानो वो उसकी पत्नी हो और इसी बात को देखते हुए जो नीतू राठौड़ है उसका भी दिल अपने ससुर पर आ जाता है और एक दिन वो अपने दिल की बात अपने ससुर को कह देती है। पहली बार दोनों के बीच में शारीरिक संबंध बनता है, दोनों एक दूसरे के साथ पहली बार शारीरिक संबंध बनाते हैं और ये सिलसिला धीरे धीरे कर कर ऐसे ही चलने लगता है। अब धीरे धीरे समय गुजरता है। एक दिन नीतू राठौड़ अपने ससुर से कहती हैं कि मुझे आपसे शादी करनी है। इसके बाद बाबूलाल हैरान और परेशान हो जाता है। वो कहता है कि मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता क्योंकि दुनिया की नज़र में तुम मेरी बहू हो। अगर मैंने तुमसे शादी की तो दुनिया में और समाज में मेरी काफ़ी बदनामी होगी। लेकिन जो नीतू राठौड़ थी वो कह रही थी कि मैं इस तरीके से ज़िंदगी नहीं जी सकती, कब तक हम छुप छुप कर मिलेंगे, कब तक हम इस रिश्ते को छुपा कर रखेंगे, मुझे इस रिश्ते को एक न एक नाम देना है। और वो जिद पर अड़ जाती है और इसी के चलते बाबूलाल परेशान होकर घर छोड़कर अपने खेत पर एक टपरी बनाता है और उस टपरी पर रहने लग जाता है। अब वो घर बहुत कम आता था।
अपनी बहू से धीरे धीरे कर कर, यानी नीतू राठौड़ से धीरे धीरे कर कर वो दूरी बनाना शुरू कर देता है। अब धीरे धीरे करके समय निकलता था। नीतू राठौड़ पास ही के गांव में मजदूरी का काम किया करती थी या फिर उसे खेत पर काम करने को मिले तो वो किसी दूसरे के खेत पर भी काम किया करती थी। जब एक दिन वो मजदूरी कर कर अपनी सहेली के साथ लौट रही थी, तभी वो कहती हैं कि मैं कल मेरे मायके जाऊंगी, हो सकता है चार से पाँच दिन बाद में लौटूं। लेकिन नीतू राठौड़ अपने घर जाने से पहले, यानी जो उसका ससुराल था, ससुराल का जो घर होता है, उस घर पर जाने से पहले वो पहुंच जाती हैं अपने ससुर के पास, जहां उसकी टपरी बनी हुई थी। उस टपरी पर जाने के बाद अपने ससुर से वो बात करती हैं और कहती हैं कि आज घर चलिए, मुझे आपके साथ वो करना है जो पति और पत्नी करते हैं। लेकिन उसका जो ससुर था वो उसे साफ साफ मना कर देता है। वो कहता है कि मैं घर नहीं जाऊँगा। दोनों के बीच बहसबाजी शुरू हो जाती है। वो कह शादी के लिए भी कह रही थी कि मुझे आपसे शादी करनी है। जब वो घर जाने के लिए राज़ी नहीं होता है तो वो कहती है कि आज रात मैं भी यहीं पर रुकूंगी। इसके बाद बाबूलाल हैरान और परेशान हो जाता है, क्योंकि कभी कभार बाबूलाल के जो दोस्त थे वो तंबाकू और बीड़ी लेने के लिए कभी कभार उसके पास आ जाया करते थे और उसे इसी बात का डर था कि आज अगर उसके दोस्त यहाँ पर आए और उन्होंने अगर उसकी बहू को उसके पास देख लिया तो उसकी समाज में काफ़ी बेइज्जती होगी, समाज में काफ़ी बदनामी होगी। इसी के चलते दोनों के बीच में झगड़ा बढ़ जाता है और झगड़े ही झगड़े में बाबूलाल अपने पास पड़े धारदार हथियार से गला काट देता है। गला कटने के बाद मौके पर ही उसकी मौत हो जाती है। अब जैसे ही उसकी मौत होती है तो बाबूलाल हैरान परेशान हो जाता है, उसकी डेड बॉडी को ठिकाने लगाने की सोचता है। तभी वो उसकी बॉडी को उठाता है और उस गांव का एक बगीचा जो होता है उस बगीचे में जाकर डाल देता है। उसके तन से पूरे कपड़े हटा देता है और जगह जगह उसे चोट पहुंचाता है और साथ ही उसकी जो प्राइवेट पार्ट होते हैं उनको बुरी तरीके से जला देता है। बाबूलाल इस तरह की हरकत इसलिए करता है ताकि देखने वालों को, गांव वाले हो या पुलिस वाले, देखने वाले को ऐसा लगे कि इसके साथ रेप और बलात्कार जैसी घटना को अंजाम दिया गया है और फिर इसकी हत्या कर दी गई है। लेकिन जब पुलिस इस मामले की छानबीन करती है और बाबूलाल अपने मुख से ही जब इस घटना की पूरी सच्चाई बताता है तो पुलिस भी हैरान और परेशान हो जाती है। बाबूलाल को संबंधित धाराओं में मुकदमा दर्ज कर कर गिरफ्तार कर लिया जाता है और उसे जेल डाल दिया जाता है। बाकी दोस्तों, इस घटना को सुनाने का उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना या फिर किसी की बदनामी करना नहीं है, अपितु आपको सतर्क व सावधान करना है। आप सतर्क रहें, सावधान रहें और क्राइम से हमेशा दूर रहें। साथ ही इस घटना के बारे में आपका क्या कहना है, आप कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर बताएं। बाकी मिलते हैं फिर एक और सच्ची घटना के साथ में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।